नमस्कार मित्रों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल पर। यहाँ BHU ENTRANCE EXAM 2021 का जो एंट्रेंस एग्ज़ाम होता है उससे रिलेटेड एक बड़ी न्यूज़ है कि जेएनयू डीयू के तर्ज पर होगा प्रवेश और बीएचयू ने NTA, बीएचयू में NTA कराएगा प्रवेश परीक्षा, मंत्रालय से मिली स्वीकृति। यानी CUCET जो एग्ज़ाम होना था, आ, central university combined entrance test जो होना था, उस पर अब लगभग विराम लगता हुआ नजर आ रहा है। तो आइए देखते हैं कि क्या खबर है पूरी कि अब बीएचयू का जो फॉर्म है वो NTA के माध्यम से आएगा और कब आएगा, कैसे क्या होगा, उस पूरी जानकारी को लेते हैं यहाँ पर। उससे पहले अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। देखिए ये पूरी खबर है अमर उजाला ब्यूरो की तरफ से। वाराणसी बीएचयू में दाखिले के लिए आवेदन का इंतजार करने वाले अभ्यर्थियों के लिए राहत भरी खबर है और विश्वविद्यालय प्रशासन की ओर से जल्द ही स्नातक और स्नातकोत्तर यानी पीजी, स्नातक और पीजी यानी ग्रेजुएशन और पीजी के लिए जो, आ, यहाँ पर परीक्षा कराई जाती है, दाखिले पर फैसला लिया जा सकता है। इस बार विश्वविद्यालय की प्रवेश परीक्षा जो है वो होगी डीयू और जेएनयू के आधार पर। आप यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ पूरा का पूरा प्रोसीजर, आ, इन्होंने एक्सप्लेन किया है कि जो विश्वविद्यालय की प्रवेश परीक्षा है वो जेएनयू डीयू के तर्ज पर NTA यानी नेशनल टेस्टिंग एजेंसी की ओर से कराई जाएगी। बीएचयू, आ, की ओर से NTA से परीक्षा कराने का शिक्षा मंत्रालय को भेजा गया प्रस्ताव स्वीकृत हो गया है, यानी उसे परमिशन मिल गई है कि NTA उसकी परीक्षा को कंडक्ट करा दे। तो ये एक बड़ी खबर है और राहत भरी खबर है। आप यहाँ पर देख सकते हैं नीचे, इससे पहले शिक्षा मंत्रालय ने इस बार CUCET यानी central university common entrance test यानी, आ, के माध्यम से विश्वविद्यालयों की प्रवेश परीक्षा कराने की योजना बनाई थी, लेकिन अब तक इसके बारे में कोई फैसला नहीं आ पाया है। इस वजह से अब एक दूसरा और बीच का रास्ता निकाला जा रहा है और अब विश्वविद्यालय प्रशासन ने बीएचयू ने NTA के माध्यम से प्रवेश परीक्षा कराने का फैसला लिया है। इसके लिए शिक्षा मंत्रालय को पत्र भेजने के साथ ही प्रभारी कुलपति महानिदेशक, अ, NTA से भी बात की है। इस पर सहमति भी बन गई है। माना जा रहा है कि इसी महीने यानी जुलाई महीने में ही आवेदन के लिए परीक्षा तिथि की घोषणा जो है कि विश्वविद्यालय प्रशासन की ओर से की जा सकती है। तो ये एक बड़ी खबर जो है आपके सामने निकल के आई है। उम्मीद करता हूँ कि आप इस खबर को देखकर राहत पाएंगे कि विश्वविद्यालय में दाखिले के लिए NTA, अ, से प्रवेश परीक्षा कराने का प्रस्ताव शिक्षा मंत्रालय को भेजा गया। आप ये देख सकते हैं प्रोफेसर वी के शुक्ला, अ, की, की तरफ से यहाँ पर एक्सप्लेन किया गया, उस पर सहमति बन गई है और विश्वविद्यालय स्तर पर प्रक्रिया जल्द जारी रहेगी। प्रक्रिया जल्द, अ, चल रही है, जल्द ही प्रवेश संबंधी घोषणाएं की जा सकती हैं। तो यानी इसी महीने यानी जुलाई माह में ही आपको एक बड़ी अपडेट मिलेगी। जो लोग इसमें स्नातक और परास्नातक के लिए एडमिशन लेना चाहते हैं उनके लिए बीएचयू की तरफ से एक बड़ी खबर है।
तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली किसी अपडेट के साथ BHU के। तब तक बने रहें चैनल पर, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आपको पूरी अपडेट यहाँ पर मिलती रहेगी। धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।